Hi, my name is Prem Pandey. Welcome back to part 2 of class 9 science chapter number 1, matter in our surroundings. हमने ऑलरेडी इस चैप्टर से फर्स्ट पार्ट अपलोड कर रखा है। फर्स्ट पार्ट में हमने पढ़ा कि ये मैटर किस चिड़िया का नाम है। हमने ये भी पढ़ा कि ये मैटर जिन छोटे-छोटे पार्टिकल से मिलकर बनते हैं ना, ये पार्टिकल्स कॉन्टिन्यूअसली मूव करते रहते हैं, लगातार हिलते डुलते रहते हैं। हमने ये भी पढ़ा था कि ये पार्टिकल्स अपने जैसे दूसरे पार्टिकल्स को अट्रैक्ट करते हैं, चिपका के रखते हैं। Part-1 में ही हमने पढ़ा था कि हमारे अगल-बगल जितनी भी चीजें पाई जाती हैं वो ज्यादा से ज्यादा तीन अवस्थाओं में पाई जाएंगी, थ्री स्टेट्स में पाई जाएंगी, सॉलिड, लिक्विड्स एंड गैसेस। ये सारी चीजें हमने Part-1 में पढ़ ली थी। Now is the time to let's get back to NCERT. Hi everyone, welcome to part 2 of class 9 science chapter number 1, matter in our surroundings. आज के इस पार्ट को हम स्टार्ट करने वाले हैं एक बहुत ही धमाकेदार टॉपिक से, can matter change its state? क्या मैटर सॉलिड से लिक्विड और लिक्विड से गैस में चेंज हो सकता है क्या? अगर हो सकता है तो कैसे हो सकता है? चलो देख लेते हैं यार कि वी ऑल नो, हम इतना तो जानते ही हैं, बचपन से हमने इतना तो जान ही लिया है कि वाटर एक ऐसा मटेरियल है जो तीनों स्टेट्स ऑफ मैटर में पाया जाता है। वाटर एक ऐसा मैटर है जो अगर बर्फ है तो वो सॉलिड का फॉर्म है, वाटर अगर पीने वाला पानी है, एक नॉर्मल वाटर है, तो वो एक लिक्विड का फॉर्म है, और वाटर अगर बॉईल होने लगा, अगर वाटर को हम गर्म करें तो जो भाप निकलता है, जो वाटर वेपर निकलता है, वो एक गैस का फॉर्म है। मतलब वाटर एक ऐसा मटेरियल है जो सॉलिड, लिक्विड और गैस तीनों अवस्थाओं में पाया जाता है। What happens inside the matter during this change of state? लेकिन क्या तुमने कभी सोचा है कि जब कोई मैटर सॉलिड से लिक्विड में चेंज होता है और लिक्विड से अगर गैस में चेंज होता है, तो इन मैटर के अंदर ऐसा क्या होता होगा जिससे ये सॉलिड से लिक्विड, लिक्विड से गैस में चेंज हो जाते हैं? What happens to the particles of matter during the change of states? आपको पता है कि कोई भी मैटर है वो छोटे-छोटे पार्टिकल से मिलकर बना होता है। इन पार्टिकल्स के अंदर ऐसा क्या हो जाता है जिससे वो लिक्विड में कन्वर्ट हो जाते हैं, या लिक्विड के पार्टिकल के अंदर ऐसा क्या हो जाता है जिससे वो गैसेस में चेंज हो जाते हैं? क्या तुमने कभी सोचा है? अरे नहीं सोचा होगा मेरी जान, तो अब सोच लो।
How does this change of state take place? आज के इस टॉपिक में हम यही सीखेंगे कि सॉलिड से लिक्विड, लिक्विड से गैस कैसे एक स्टेट दूसरे स्टेट ऑफ मैटर में चेंज हो सकता है। So let's move to new topic of this video 1.4.1 effect of change of temperature. मतलब हमारे मैटर, हमारे सॉलिड पर, हमारे लिक्विड पर और हमारे गैसेस पर क्या फर्क पड़ेगा अगर हम इनके टेम्परेचर को बढ़ा दें या इनके टेम्परेचर को घटा दें, कम कर दें। इस चीज को हम देखेंगे एक्टिविटी नंबर 1.12 से। क्या है इस एक्टिविटी में, चलो देख लेते हैं यार। एक्टिविटी नंबर 1.12 करना क्या है आपको, take about 150 gram of ice in a beaker. आपको एक बर्तन में, एक बीकर में लगभग 150 ग्राम बर्फ रख लेना है। उसके बाद क्या करना है, सस्पेंड अ लैबोरेटरी थर्मामीटर, एक थर्मामीटर लो और बिल्कुल आइस से सटा के इस थर्मामीटर को प्लेस कर दो। जैसे इस थर्मामीटर को हमने इस बर्फ के बगल में लगाया है, बिल्कुल आपको वैसा ही कर देना है। फिर क्या करना है, start heating the beaker on a low flame. इस बीकर को धीरे-धीरे गर्म करना स्टार्ट करो। गर्म करना स्टार्ट करोगे ना, गर्म करने के पहले ही इसका टेम्परेचर देख लेना तुम, तुम्हें दिखेगा कि बर्फ का टेम्परेचर हमेशा माइनस में होता है, चाहे वो माइनस टेन डिग्री सेल्सियस हो या माइनस फाइव डिग्री सेल्सियस हो। जितना ज्यादा ठंडा बर्फ होगा उतना ज्यादा माइनस में इसका टेम्परेचर होगा। तुमने एक बार देख लिया कि ये बर्फ का टेम्परेचर माइनस टेन डिग्री सेल्सियस है। धीरे धीरे इसे गर्म करना स्टार्ट करो, गर्म करना स्टार्ट करो। Note the temperature when the ice starts melting. कुछ देर बाद इसका टेम्परेचर धीरे धीरे बढ़ेगा, minus nine degree Celsius, minus eight degree Celsius, minus one degree Celsius, और जब इसका टेम्परेचर जीरो डिग्री सेल्सियस पर आ जाएगा तो तुम देखोगे कि ये बर्फ धीरे धीरे लिक्विड में चेंज होना स्टार्ट हो गया है। यस, कि note the temperature when all the ice has converted into water. हमने ये टेम्परेचर नोट डाउन कर लिया जब आइस लिक्विड में चेंज होना स्टार्ट हुआ था। उसके बाद जब सारा आइस लिक्विड में चेंज हो गया तब भी अगर तुम इसका टेम्परेचर चेक करोगे तो जीरो डिग्री सेल्सियस ही होगा। यस, लेकिन हम इस बीकर को तो लगातार गर्म कर रहे हैं तो टेम्परेचर तो बढ़ना चाहिए ना, क्यों जीरो डिग्री सेल्सियस पर ही अटक गया है? यस, इसके पीछे का science हम बताएंगे, लेकिन इस एक्टिविटी के बाद। Put a glass rod in the beaker and heat while stirring till the water starts बॉइलिंग। अब धीरे धीरे फिर से इसका टेम्परेचर बढ़ेगा, 0 डिग्री सेल्सियस है, 10 डिग्री होगा, 20 डिग्री होगा, 30 डिग्री होगा, और जैसे ही ये टेम्परेचर 100 डिग्री सेल्सियस पर पहुंचेगा ये वाटर बॉइल होने लगेगा, वाटर वेपर निकलने लगेगा, भाप बनकर ये वाटर गायब होने लगेगा। तब इसका टेम्परेचर 100 डिग्री सेल्सियस होगा। उसके बाद फिर से जब पूरी तरीके से लिक्विड भाप बनकर गायब हो जाए ना, तब इसका टेम्परेचर देखो, फिर भी इसका टेम्परेचर 100 डिग्री सेल्सियस ही होगा। लेकिन हम तो इसे लगातार हीट कर रहे हैं तो टेम्परेचर तो बढ़ना चाहिए ना, 100 डिग्री से 110 डिग्री होना चाहिए, 120 डिग्री होना चाहिए, लेकिन हुआ क्यों नहीं? क्यों नहीं हुआ ये हम आगे पढ़ेंगे। आपने ऑब्जर्वेशन तो कर लिया ना, इस एक्टिविटी को करने का हमारा मेन मोटिव यही था कि जब बर्फ आइस में पिघलना स्टार्ट होता है तब इसका टेम्परेचर 0 डिग्री सेल्सियस होता है, और जब पूरी तरीके से बर्फ पिघल गया होता है तब भी इसका टेम्परेचर 0 डिग्री सेल्सियस होता है। जब वाटर बॉईल करना स्टार्ट करता है तब इसका टेम्परेचर 100 डिग्री सेल्सियस होता है, और जब पूरी तरीके से वाटर भाप बन के गायब होने लगता है तब भी इसका टेम्परेचर 100 डिग्री सेल्सियस ही होता है। ऐसा क्यों होता है, चलो आगे देख लेते हैं। एक्टिविटी नंबर 1.12 में हमने देखा कि जब ये आइस लिक्विड में चेंज हो रहा था तब इसका टेम्परेचर लगभग 0 डिग्री सेल्सियस था, लेकिन जब यही आइस पूरी तरीके से लिक्विड में चेंज हो गया तब भी इसका टेम्परेचर 0 डिग्री सेल्सियस ही है। इसका टेम्परेचर बढ़ा क्यों नहीं? हम लगातार हीट प्रोवाइड कर रहे हैं लेकिन फिर भी ये 0 डिग्री सेल्सियस से टेम्परेचर बढ़ा क्यों नहीं, बताते हैं हम आपको। बिल्कुल ऐसा ही बॉइलिंग में भी ऐसा ही हुआ था कि जब ये लिक्विड बॉइल होना स्टार्ट हुआ, जब ये लिक्विड से भाप निकलना स्टार्ट हुआ तब इसका टेम्परेचर 100 डिग्री सेल्सियस था, और जब पूरी तरीके से ये लिक्विड खत्म हो गया, जब पूरी तरीके से ये लिक्विड वाटर वेपर बन के उड़ गया तब भी इसका टेम्परेचर 100 डिग्री सेल्सियस ही था। लेकिन हम लगातार इस बीकर को हीट कर रहे हैं तो टेम्परेचर बढ़ा क्यों नहीं? इसी क्वेश्चन का आंसर हम देंगे आगे। On increasing the temperature of solids the kinetic energy of particles increases. मैंने आपको पहले भी बताया था कि जैसे ये सॉलिड है, ये आइस हमारा एक तरीके का सॉलिड है, आपको पता है, और जो सॉलिड के पार्टिकल्स होते हैं वो बहुत पास पास में होते हैं, बहुत ज्यादा क्लोजली पैक्ड होते हैं, ये हमने पता है। हमें पता है कि भैया सॉलिड के पार्टिकल्स नजदीक होते हैं, लिक्विड के पार्टिकल्स थोड़े दूर दूर होते हैं, और गैस के पार्टिकल्स बहुत ज्यादा दूर होते हैं।
एक चीज आपको यह भी पता है कि ये पार्टिकल्स लगातार हिलते रहते हैं, ऐसे ऐसे हिलते रहते हैं, हिलते रहते हैं, हिलते रहते हैं। सॉलिड के पार्टिकल्स थोड़ा धीरे हिलते हैं, लेकिन जैसे ही हम इसका टेम्परेचर बढ़ाएंगे, जैसे ही हम इसको गर्म करेंगे ना, ये पार्टिकल्स और तेजी से हिलने लगेंगे और तेजी से वाइब्रेट करने लगेंगे, जिससे क्या होगा, काइनेटिक एनर्जी बढ़ जाएगी। Kinetic energy of the particle increases. मैंने आपको बताया था कि अगर कोई भी ऑब्जेक्ट चल रही है, अगर कोई भी ऑब्जेक्ट मोशन में है, तो उसके अंदर काइनेटिक एनर्जी होती है। जब ये ऑब्जेक्ट बहुत तेजी से चलने लगेगा तो इसका काइनेटिक एनर्जी भी बढ़ जाएगा। तो बिल्कुल ऐसा ही सॉलिड के पार्टिकल के साथ हुआ। सॉलिड के पार्टिकल्स को जैसे ही हमने गर्म करना स्टार्ट किया ना, तो ये पार्टिकल्स बहुत तेजी से ऐसे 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 वाइब्रेट करने लगे। फिर क्या हुआ, due to the increase in kinetic energy, in particles की स्पीड बढ़ गई तो काइनेटिक एनर्जी भी बढ़ जाएगी। काइनेटिक एनर्जी एक बार बढ़ गई तो वही बताया गया है कि जब काइनेटिक एनर्जी बढ़ेगी मतलब ये सॉलिड के जो पार्टिकल्स हैं वो और तेजी से, ग्रेटर स्पीड से वाइब्रेट करना स्टार्ट कर देंगे। The energy supplied by heat overcomes the forces of attraction between the particles. मैंने बताया था, अभी जस्ट मैंने बताया आपको कि आइस के जो पार्टिकल्स होते हैं वो बहुत ज्यादा नजदीक होते हैं और इन पार्टिकल्स के बीच में एक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होता है। इन पार्टिकल्स के बीच में गजब की दोस्ती होती है। जैसे ही हम हीट सप्लाई करते हैं, इन पार्टिकल्स का टेम्परेचर बढ़ता है ना, तो दोस्ती टूटने लगती है, दोस्ती टूटने लगती है और ये पार्टिकल्स इधर उधर घूमने लगते हैं, अपना फिक्स पोजीशन छोड़ देते हैं। यही बताया गया है कि the particles leave their fixed position and start moving more freely. जब हम टेम्परेचर बढ़ाएंगे आइस का, तो आइस के पार्टिकल्स अपना फिक्स जगह छोड़ के इधर उधर घूमने लगेंगे। इससे क्या होगा, a stage is reached when the solid melts and is converted to a liquid. धीरे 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 हम इतना हीट सप्लाई करने लगेंगे इस आइस को कि ये जो आइस के पार्टिकल्स हैं ये अपना पोजीशन छोड़ के ऐसे ऐसे कहीं भी कहीं भी इधर उधर भागने लगेंगे, जिससे ये सॉलिड लिक्विड में कन्वर्ट हो जाता है। The temperature at which a solid melts to become a liquid at the atmospheric pressure is called its melting point. हमने देखा कि जीरो डिग्री सेल्सियस पर ये आइस लिक्विड में कन्वर्ट होने लगा है और इसीलिए इस टेम्परेचर को हम मेल्टिंग पॉइंट का नाम देते हैं। क्या कहते हैं?
Melting point. Melting point की डेफिनेशन क्या हुई? The temperature at which, the temperature at which एक सॉलिड पिघलकर लिक्विड में कन्वर्ट हो जाता है एटमॉस्फेरिक प्रेशर पर। एटमॉस्फेरिक प्रेशर मतलब हम घर में ये एक्टिविटी कर रहे हैं तब भी एटमॉस्फेरिक प्रेशर है, हम स्कूल में ये एक्टिविटी कर रहे हैं तब भी एटमॉस्फेरिक प्रेशर है, क्योंकि हम तो एटमॉस्फेयर में ही है ना, हमारा एटमॉस्फेयर पूरे धरती पर एटमॉस्फेयर है। हम अपने पूरे धरती पर कहीं भी ये एक्टिविटी करें तो हम एटमॉस्फेरिक प्रेशर में ही ये एक्टिविटी करेंगे, ठीक है। तो भैया मेल्टिंग पॉइंट किसे कहते हैं? वैसा टेम्परेचर जिस टेम्परेचर पर एक सॉलिड लिक्विड में कन्वर्ट हो जाता है, इसी टेम्परेचर को हम मेल्टिंग पॉइंट कहते हैं। आइस का मेल्टिंग पॉइंट क्या था? 0 डिग्री सेल्सियस। इसी टेम्परेचर पर ये आइस लिक्विड में कन्वर्ट होने लगा था। समझ गए मेल्टिंग पॉइंट क्या होता है? The melting point of a solid is an indication of the strength of the force of attraction between its particles. मतलब आइस का जो पार्टिकल्स था, इनके बीच में कितनी दोस्ती थी, इनके बीच में कितनी बॉन्डिंग थी, ये किस चीज से पता लगता है? इनके बॉइलिंग पॉइंट से। देखो इनकी दोस्ती कमजोर थी इसलिए ये 0 डिग्री सेल्सियस पर ही मेल्ट हो गए, ये 0 डिग्री सेल्सियस पर ही मेल्ट हो गए। आयरन, आयरन के जो पार्टिकल्स होते हैं इनकी दोस्ती बहुत तगड़ी होती है, इसलिए इनका मेल्टिंग पॉइंट 0 डिग्री सेल्सियस नहीं होता बल्कि और ज्यादा होता है। मतलब मेल्टिंग पॉइंट जितना ज्यादा होगा इन पार्टिकल्स के बीच में दोस्ती उतनी ज्यादा होगी, बॉन्डिंग उतनी ज्यादा होगी, ठीक है। The melting point of ice is 273.16 kelvin. 273.16 kelvin को हम 0 डिग्री सेल्सियस ही कहते हैं। और ये जो प्रोसेस था जब हम सॉलिड आइस को लिक्विड में चेंज कर दिए ना, इस प्रोसेस को हम मेल्टिंग कहते हैं। आपको पता है पिघलना। मेल्टिंग ना कहकर हम एक और नाम दे सकते हैं फ्यूजन। जब बर्फ या कोई भी सॉलिड लिक्विड में कन्वर्ट होता है, इस प्रोसेस को या तो हम मेल्टिंग कह सकते हैं या तो हम फ्यूजन कह सकते हैं, ठीक है। एक बहुत बड़ा क्वेश्चन ये आता है कि जब सॉलिड मेल्ट होता है इसका टेम्परेचर बढ़ता नहीं है ना घटता है, बिल्कुल सेम रहता है। जैसे हमने यहां पर देखा कि ये जब बर्फ मेल्ट होना स्टार्ट हुआ इसका टेम्परेचर 0 डिग्री सेल्सियस था, ये जब पूरी तरीके से लिक्विड में कन्वर्ट हो गया तब भी इसका टेम्परेचर 0 डिग्री सेल्सियस था। तो where does the heat energy go? हम लगातार हीट को नीचे, लगातार आग लगाए हुए हैं, लगातार टेम्परेचर बढ़ना चाहिए ना, बढ़ा क्यों नहीं? चलो आगे देख लेते हैं।
हाय गाइस, आज मैं आपको एक ऐसे एप्लीकेशन के बारे में बताने वाला हूं जिस एप्लीकेशन पर आप अपने आईआईटी जेईई तक के डाउट्स चुटकियों में पूछ सकते हो। आपको इस एप्लीकेशन की डाउनलोड लिंक मेरे इसी वीडियो की डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। लिंक पर क्लिक करो और इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करके इंस्टॉल कर लो। जैसे इंस्टॉल करोगे ना, आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस ओपन होकर आ जाएगा। आपको प्रोसीड पर क्लिक करना है। प्रोसीड पर क्लिक करने के बाद आपसे आपका कॉन्टैक्ट नंबर पूछा जाएगा। कॉन्टैक्ट नंबर एंटर करो, कंटिन्यू कर दो। आपने जो भी मोबाइल नंबर डाला है उस नंबर पर एक ओटीपी जाएगी। ओटीपी एंटर करने के बाद आप इस एप्लीकेशन पर लॉगिन हो जाते हो। अब जैसे ही आपके सामने ये एप्लीकेशन ओपन होता है, आपके पास दो ऑप्शन है, या तो आप अपने डाउट की फोटो ले लो या आप अपने डाउट को यहां पर टाइप करके भी पूछ सकते हो। जैसे मैंने लिख दिया व्हाट इज एवापोरेशन, मेरा डाउट है व्हाट इज एवापोरेशन, और उसके बाद मैंने सर्च कर दिया। अब मैंने टॉपिक बता दिया कि ये फिजिक्स का टॉपिक है, फिर हीट एंड थर्मोडायनामिक्स का टॉपिक है ये, और फिर मैं कॉल से कनेक्ट हो जाऊंगा। ये इसका एक बहुत ही बढ़िया फीचर है ये कि आप अपने डाउट को पूछते हो तो ये डायरेक्टली कॉल से कनेक्ट कर देता है आपको किसी टीचर के साथ, किसी ट्यूटर के साथ, और आप इस टीचर के साथ 30 मिनट्स तक फ्री ऑफ कॉस्ट डाउट पूछ सकते हो। उसके बाद आपको क्रेडिट चाहिए जो आपको खरीदना पड़ेगा। तो ये ऑटोमेटिकली 66 सेकेंड, 65 सेकेंड बाद एक कॉल जाएगी। इस कॉल से क्या होता है कि इस कॉल से आप अपने डाउट को किसी ट्यूटर से पूछ सकते हो। So this is how it works. एक और आपके पास ऑप्शन यहां पर मिल जाता है कि आप बहुत सारे क्वेश्चंस को भी यहीं से प्रैक्टिस कर सकते हो। सो एप्लीकेशन कैसा लगा, आप इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर सकते हो। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं लिंक प्रोवाइड कर दे रहा हूं।
You must have observed during the experiment of melting, हम ये जो एक्सपेरिमेंट कर रहे थे बर्फ को पिघलाने वाला, इस एक्सपेरिमेंट में हमने क्या देखा? हमने देखा कि that the temperature of the system does not change after the melting point is reached. हमने देखा कि ये आइस जब अपने मेल्टिंग पॉइंट पर पहुंचता है, जब ये आइस पिघलना स्टार्ट होता है, आइस का मेल्टिंग पॉइंट कितना है? 0 डिग्री सेल्सियस। जैसे ही ये आइस अपने मेल्टिंग पॉइंट पर पहुंचता है, फिर उसके बाद इसका टेम्परेचर डज नॉट चेंज, इसका टेम्परेचर उसके बाद फिर नहीं बढ़ता, और तब तक नहीं बढ़ता जब तक ये आइस पूरी तरीके से लिक्विड में कन्वर्ट नहीं हो जाता। हमने देखा ना कि जब ये आइस कन्वर्ट होना स्टार्ट किया था तब भी इसका टेम्परेचर 0 डिग्री सेल्सियस था, और ये आइस जब पूरी तरीके से लिक्विड में कन्वर्ट हो गया तब भी इसका टेम्परेचर 0 डिग्री सेल्सियस ही है। This happens even though we continue to heat the beaker. ये तब हो रहा है जब हम लगातार हीट सप्लाई कर रहे हैं। टेम्परेचर तो बढ़ना चाहिए ना मेरे भाई, हीट सप्लाई करने से टेम्परेचर बढ़ता है, लेकिन मेल्टिंग पॉइंट पर पहुंचने के बाद टेम्परेचर यहीं पर अटक गया है, 0 डिग्री सेल्सियस का 0 डिग्री सेल्सियस ही है, बढ़ क्यों नहीं रहा?
बताता हूं मैं कि this heats gets used up in the changing the state by overcoming the force of attraction between the particles. जैसे ही टेम्परेचर 0 डिग्री सेल्सियस पर पहुंचता है तो होता क्या है, 0 डिग्री सेल्सियस के बाद जितनी भी हीट हम सप्लाई करते हैं ना, ये हीट कहां चला जाता है? सॉलिड के जो पार्टिकल्स हैं वो बहुत ज्यादा पास-पास में होते हैं, बहुत ज्यादा इनके बीच में फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होता है, और इसी फोर्स ऑफ अट्रैक्शन को, इसी दोस्ती को तोड़ने के लिए ये सारा हीट इसी आइस में यूज्ड अप हो जाता है। As this heat energy is absorbed by ice without showing any rise in temperature, it is considered that it gets hidden into the contents of the beaker and is known as the latent heat. कितनी मजेदार और कितनी सिंपल सी चीज थी कि 0 डिग्री सेल्सियस के बाद टेम्परेचर तब तक नहीं बढ़ता जब तक पूरी तरीके से बर्फ पानी में कन्वर्ट नहीं हो जाता। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि 0 डिग्री सेल्सियस पर पहुंचने के बाद जितनी भी हीट है वो टेम्परेचर बढ़ाने के काम नहीं आती, बल्कि जो बचे हुए सॉलिड्स हैं उनके पार्टिकल्स को तोड़ने के काम में आती है, उनके पार्टिकल्स को दूर दूर करने के काम में आती है। और क्योंकि ये जो हीट है ये आइस के अंदर ही छुप जा रहा है, आइस के अंदर ही हिडन हो जा रहा है। क्यों? क्योंकि टेम्परेचर तो बढ़ नहीं रहा ना, मतलब आइस के अंदर ही ये हीट छुप जा रहा है। इसीलिए, इसीलिए into the contents of the beaker and this is known as latent heat. और इसीलिए ये जो हीट है जो टेम्परेचर बढ़ाने के काम नहीं आ रहा, बल्कि इस सॉलिड के पार्टिकल्स को दूर दूर करने के काम में आ रहा है। दैट्स वाई ये जो हीट है, इस हीट को हम लैटेंट हीट कहते हैं, लैटेंट हीट कहते हैं। लैटेंट हीट का मतलब होता है छुपी हुई ऊर्जा या छुपी हुई गर्मी। छुपी हुई गर्मी का क्यों? क्योंकि छुपा, छुपा लिया है ना आइस ने इसे। आइस ने 0 डिग्री सेल्सियस के बाद जितनी भी हीट सप्लाई हो रही है, इस हीट को ये आइस एब्जॉर्ब कर ले रहा है और अपने अंदर जो पार्टिकल्स हैं उनको दूर दूर करने में इस हीट को यूज किया जा रहा है। अब ये हीट टेम्परेचर बढ़ाने के काम में नहीं आ रहा, इसीलिए इस हीट को हम एक छुपा हुआ हीट कहते हैं, लैटेंट हीट कहते हैं। The word latent means hidden. Latent का मतलब क्या होता है? छुपा हुआ, ठीक है। अब देखो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट डेफिनेशन यहां पर निकल के आती है कि the amount of heat energy that is required to change 1 kg of solid into liquid at atmospheric pressure at its melting point is known as the latent heat of fusion. क्या कहा गया है? कहा क्या गया है? लैटेंट हीट ऑफ फ्यूजन होता क्या है? फ्यूजन का मतलब पहले समझ लो, फ्यूजन का मतलब होता है मेल्टिंग, पिघलना, ठीक है। और लैटेंट हीट का मतलब क्या होता है? पिघलने के लिए जितनी हीट चाहिए उसको हम लैटेंट हीट ऑफ फ्यूजन कहते हैं। मतलब जीरो डिग्री सेल्सियस जो कि इसका मेल्टिंग पॉइंट है, at its melting point, melting point पर पहुंचने के बाद जितनी हीट एनर्जी चाहिए एक किलो सॉलिड को एक किलो लिक्विड में बदलने के लिए, बस यही हीट एनर्जी क्या कहलाती है? लैटेंट हीट ऑफ फ्यूजन कहलाती है। सो, हम इतना कह सकते हैं कि particles in water at zero degree Celsius have more energy as compared to particles in ice at the same temperature. कहने का क्या मतलब है? कहने का मतलब है आइस के पार्टिकल्स के पास जो भी एनर्जी है वो थोड़ी कम एनर्जी है। क्यों? क्योंकि भाई आइस के पार्टिकल्स नजदीक नजदीक हैं, इनकी काइनेटिक एनर्जी क्या है? कम है। लिक्विड के पार्टिकल दूर दूर हैं और ये थोड़ा दूर से तेजी से मूव करते हैं। जो पार्टिकल जितनी तेजी से मूव करेगा उनकी काइनेटिक एनर्जी या उनके अंदर एनर्जी उतनी ज्यादा होगी। सॉलिड के पार्टिकल धीरे धीरे मूव करते हैं इसलिए इनकी एनर्जी क्या है? कम है। लिक्विड के पार्टिकल ज्यादा तेजी से मूव करते हैं इसलिए इनकी एनर्जी क्या है? ज्यादा है, ठीक है।
अब एक बार जब ये सॉलिड पूरी तरीके से लिक्विड में कन्वर्ट हो गया, अब इसका टेम्परेचर जीरो डिग्री सेल्सियस से धीरे-धीरे बढ़ना स्टार्ट होगा, 10 डिग्री सेल्सियस, 20 डिग्री सेल्सियस। क्यों? क्योंकि हम हीट एनर्जी सप्लाई कर रहे हैं लगातार, हम लगातार हीट एनर्जी इस वाटर में सप्लाई कर रहे हैं। अब ये वाटर धीरे-धीरे जीरो डिग्री सेल्सियस से आगे बढ़ेगा, 10 डिग्री, 20 डिग्री, और जैसे-जैसे इस लिक्विड का टेम्परेचर बढ़ता जाएगा ना, इस लिक्विड के जो पार्टिकल्स हैं वो और तेजी से मूव करना स्टार्ट कर देंगे। Particle start moving even faster. At a certain temperature, a point is reached when the particles have enough energy to break from the forces of attraction of each other. और हम अगर इसको लगातार गर्म करते रहे, लगातार गर्म करते रहे, तो एक ऐसा स्टेज आएगा, एक ऐसी अवस्था आएगी जब लिक्विड के जो पार्टिकल्स हैं, जो थोड़े बहुत पास-पास में थे, वो अब अपनी दोस्ती पूरी तरीके से तोड़ देंगे और इनके पार्टिकल्स बिल्कुल दूर-दूर कहीं पर भी एकदम फ्रीली मूव करने लगेंगे।
At this temperature the liquid starts changing into gas. ये वही टेम्परेचर होता है जिस टेम्परेचर पर पार्टिकल अपनी दोस्ती तोड़ देते हैं, जिस टेम्परेचर पर एक पार्टिकल दूसरे पार्टिकल के बीच में जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है वो टूट जाता है। ये कौन सा टेम्परेचर होता है? ये टेम्परेचर होता है 100 डिग्री सेल्सियस का। ये वही टेम्परेचर है जिस टेम्परेचर पर पानी उबलने लगता है, पानी गैस में चेंज होने लगता है। The temperature at which a liquid starts boiling at the atmospheric pressure is known as its boiling point. Yes, ये वही टेम्परेचर, ये जो 100 डिग्री सेल्सियस, ये वो टेम्परेचर होता है जिस टेम्परेचर में लिक्विड धीरे धीरे गैस में कन्वर्ट होना स्टार्ट कर देता है, और इसी टेम्परेचर को हम क्या कहते हैं? Boiling point. Boiling point. Boiling point क्यों कहते हैं? क्योंकि इस टेम्परेचर पर पहुंचने के बाद वाटर बॉईल करने लगता है, वाटर उबलने लगता है। बॉइलिंग कोई सेकंड का काम नहीं है, boiling is a bulk phenomena. Boiling एक लंबा समय लेता है। क्यों लेता है? क्योंकि बॉईल करते time particle from the bulk of the liquid gain enough energy to change into the vapour state. क्या होता है कि लिक्विड के पार्टिकल्स जो अभी तक थोड़ा पास पास में थे, बहुत ज्यादा पास में नहीं थे, जो अब तक थोड़े पास पास में थे, वो अब पूरी तरीके से एक दूसरे से अलग हो जाएंगे और बिल्कुल दूर दूर हो जाएंगे। किस वजह से ये दूर दूर हुए हैं? क्योंकि हम लगातार हीट एनर्जी सप्लाई कर रहे हैं ना, तो ये हीट इनके दोस्ती को तोड़ देगा। Yes, for water this temperature is 373 kelvin. पानी को एक गैस में, एक लिक्विड को वाटर वेपर में चेंज होने के लिए कितना टेम्परेचर चाहिए? एक जो नॉर्मल जो हम पानी पीते हैं वैसे अलग-अलग लिक्विड होता है, जैसे जूस ये अलग लिक्विड है, वाटर ये अलग लिक्विड है, ऑयल ये अलग लिक्विड है। अलग-अलग लिक्विड्स का अपना अलग-अलग बॉइलिंग पॉइंट होता है। जैसे वाटर का बॉइलिंग पॉइंट कितना है? 373 केल्विन। 373 केल्विन का मतलब क्या होता है? 100 डिग्री सेल्सियस। ये देखो 100 डिग्री सेल्सियस मतलब 273 प्लस 100। हमें पता था कि जब आइस लिक्विड में कन्वर्ट हुआ था तो इसको सेल्सियस में 0 डिग्री सेल्सियस कहते हैं, लेकिन केल्विन में 273 केल्विन कहते हैं। ठीक है, जब वाटर गैस में चेंज होने लगा तो ये 100 डिग्री सेल्सियस हो गया। 100 डिग्री सेल्सियस मतलब 273 kelvin plus 100 equal to 373 केल्विन, ठीक है। अच्छा, आगे बढ़ते हैं कि can you define the latent heat of vaporization. हमने लैटेंट हीट ऑफ फ्यूजन आपको बताया था ना कि जब भैया जब मेल्टिंग होने लगती है, जब बर्फ पानी में कन्वर्ट होने लगता है, तब इसका टेम्परेचर यहीं पे रुक जाता है और तब तक रुका रहता है जब तक ये आइस पूरी तरीके से वाटर में कन्वर्ट नहीं हो जाता। इसी चीज को हम लैटेंट हीट ऑफ फ्यूजन कहते हैं, जिसका डेफिनेशन मैंने आपको बताया था। अब लैटेंट हीट ऑफ वेपोराइजेशन कैसे कहते हैं? हमने देखा कि जब ये लिक्विड वेपर बनना स्टार्ट होता है ना, तो टेम्परेचर कितना होता है? 100 डिग्री सेल्सियस होता है। और ये 100 डिग्री सेल्सियस तब तक रहता है जब तक ये लिक्विड पूरी तरीके से भाप बनकर उड़ नहीं जाता, तब तक ये 100 डिग्री सेल्सियस ही रहता है, ठीक है। तो लैटेंट हीट ऑफ वेपोराइजेशन किसे कहते हैं? लैटेंट हीट ऑफ वेपोराइजेशन मतलब क्या है इसका? जैसे लैटेंट हीट ऑफ फ्यूजन था ना, फ्यूजन में क्या था? 1 किलो सॉलिड को 1 किलो लिक्विड में चेंज करने के लिए जितनी हीट चाहिए उसको हम लैटेंट हीट ऑफ फ्यूजन कहते हैं। वैसे ही वेपोराइजेशन की भी डेफिनेशन दे दो, 1 किलो लिक्विड को गैस में चेंज करने के लिए जितनी हीट चाहिए उसे हम लैटेंट हीट ऑफ वेपोराइजेशन कहते हैं। एक प्रॉपर डेफिनेशन क्या है लैटेंट हीट ऑफ वेपोराइजेशन की? The heat energy required to convert 1 kilogram of liquid into gas at its atmospheric pressure is known as heat of vaporization या latent heat of vaporization. बिल्कुल हमने उसी तरीके से डिफाइन किया जिस तरीके से हम लैटेंट हीट ऑफ फ्यूजन को डिफाइन किए थे, ठीक है। Particles in steam, that is water vapor, at 273 Kelvin have more energy than water at the same temperature. मैंने आपको बताया था कि आइस के पार्टिकल से ज्यादा एनर्जी इस वाटर के पार्टिकल में है। बिल्कुल ऐसे ही इस वाटर के पार्टिकल से ज्यादा एनर्जी इस गैस के पार्टिकल में है। क्यों? This is because particles in steam have absorbed extra energy in the form of latent heat of vaporization. हमने बताया था आपको कि भाई जब लिक्विड बॉयल होना स्टार्ट होता है तो इसका टेम्परेचर 100 डिग्री सेल्सियस होता है और ये 100 डिग्री सेल्सियस तब तक रहता है जब तक ये लिक्विड पूरी तरीके से बॉयल नहीं हो जाता। लेकिन हम हीट तो लगातार सप्लाई कर रहे हैं, तो ये हीट जाता कहां है? ये हीट ये गैस के पार्टिकल्स एब्जॉर्ब कर लेते हैं। इस वजह से गैस के पार्टिकल में ज्यादा एनर्जी है और ये लिक्विड के पार्टिकल्स में थोड़ी कम एनर्जी है, ठीक है। Let's move forward. सो इतनी सारी एक्टिविटीज करने के बाद हमें एक चीज तो पता ही चल गई है कि हम स्टेट ऑफ मैटर को चेंज कर सकते हैं अगर हम उसके टेम्परेचर को बढ़ा दें या टेम्परेचर को घटा दें। जैसे हमने आइस के टेम्परेचर को बढ़ाया तो आइस वाटर में कन्वर्ट हो गया जो कि एक लिक्विड है, और ऐसे ही हम वाटर के टेम्परेचर को बढ़ाए तो ये वाटर वाटर वेपर में चेंज हो गया जो कि एक गैस है। और बिल्कुल ऐसे ही अगर हम गैस को ठंडा करेंगे, गैस के टेम्परेचर को कम करेंगे तो वो वापस लिक्विड में चेंज हो जाएगा। और लिक्विड के टेम्परेचर को हम कम करेंगे, लिक्विड को अगर हम ठंडा करेंगे तो ये सॉलिड में कन्वर्ट हो जाएगा। We have learn that substances around us change state from solid to liquid and from liquid to gas on application of heat. हमने अभी एक्टिविटी में देखा, हमने एक्टिविटी में क्या देखा, हमने ये देखा कि आइस जो कि एक सॉलिड है, हम जब आइस को हीट दे रहे हैं, आइस को जब हम हीट प्रोवाइड कर रहे हैं तो वो लिक्विड में चेंज हो गया और उसके बाद वो गैस में चेंज हुआ। लेकिन, लेकिन, लेकिन but there are some that change directly from solid state to gaseous state and vice versa without changing into the liquid state. लेकिन कुछ ऐसे भी मटेरियल होते हैं जो डायरेक्टली सॉलिड से गैस में चेंज हो जाते हैं without changing into liquid. Yes, कुछ ऐसे भी मटेरियल होते हैं जो सॉलिड से डायरेक्टली गैस में चेंज हो जाते हैं और गैस से डायरेक्टली सॉलिड में चेंज हो जाते हैं, उन्हें लिक्विड में चेंज करने की जरूरत नहीं पड़ती। अब ऐसी कौन सी चीज है, चलो हम देखते हैं इसको एक्टिविटी नंबर 1.13 के through.
Hi, welcome to this activity. इस एक्टिविटी में हम सीखेंगे कि कुछ ऐसे मटेरियल्स होते हैं, जैसे ये आपको दिख रहा है, ये कैम्फर है। कैम्फर एक ऐसा मटेरियल होता है जो डायरेक्टली सॉलिड स्टेट में है और सॉलिड स्टेट से ये डायरेक्टली गैस में चेंज हो जाता है बिना लिक्विड में चेंज हुए। चलो इसी एक्टिविटी को आज हम करने जा रहे हैं। आपने ऑलरेडी किया ही होगा। इसको क्या करना है, हमें क्रश कर लेना है, ठीक है। क्रश कर लो इसको, ये क्रश करके हमने यहाँ पर ऐसे लगा दिया। चलो एक और को कर लेते हैं, हमने यहाँ पर ऐसे लगा दिया। चलो अब इसको क्या करते हैं, अब इसको हम हीट प्रोवाइड करते हैं, इसको हम फायर देते हैं, देखते हैं कि क्या ये सॉलिड लिक्विड में चेंज होकर फिर गैस में होता है या डायरेक्टली गैस में चेंज होता है। ध्यान से देखना, ठीक है। देखो जल रही है, जल रही है, कहीं लिक्विड आ रहा है, कहीं लिक्विड आ रहा है, कहीं लिक्विड नहीं आ रहा है। ये डायरेक्टली वाटर वेपर में चेंज हो जा रहा है, डायरेक्टली वाटर वेपर में चेंज हो जा रहा है। और अगर इसी वेपर को हम ऐसे ट्रैप कर लें किसी चीज से ना, तो ये वेपर दोबारा सॉलिड में चेंज हो जाएगा बिना लिक्विड में चेंज हुए। देख रहे हो, सॉलिड से डायरेक्टली गैस, सॉलिड से गैस, सॉलिड से गैस। बस इसी प्रोसेस को हम सब्लिमेशन कहते हैं। सॉलिड से डायरेक्टली गैस में चेंज हो जाना
That is known as sublimation. देखा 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 देखा, फिर से देखो, ये देखो, ये सॉलिड डायरेक्टली डायरेक्टली गैस में चेंज हो जा रहा है। और अगर इस, इस गैस को हम ऐसे ट्रैप कर लेना तो ये वापस जैसे टेम्परेचर डाउन होगा तो ये वापस गैस सॉलिड में चेंज हो जाएगा। सॉलिड से गैस, गैस से सॉलिड, बिना लिक्विड में चेंज हुए। That process is known as sublimation. समझ में आया? चलो bye bye, let's move forward.
तो देख लिया एक्टिविटी, हमने देखा कि जैसे कैम्फर, जैसे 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 हम कपूर को जलाते हैं, ये कैम्फर ना डायरेक्टली सॉलिड से गैस में चेंज हो जाता है बिना लिक्विड स्टेट में चेंज हुए। इसी प्रोसेस को हम सब्लिमेशन का नाम देते हैं। सब्लिमेशन क्या है? सब्लिमेशन क्या है कि डायरेक्टली सॉलिड से गैस में चेंज हो जाना या गैस से डायरेक्टली सॉलिड में चेंज हो जाना, बस इसी प्रोसेस को हम सब्लिमेशन का नाम देते हैं। Okay, let's move to our new topic, topic number 1.4.2, effect of change of pressure. अभी तक हमने टेम्परेचर को चेंज किया था, हमने अभी तक टेम्परेचर को चेंज किया और टेम्परेचर चेंज करने की वजह से सॉलिड लिक्विड में चेंज हो गया, लिक्विड गैस में चेंज हो गया और वापस गैस लिक्विड में और लिक्विड सॉलिड में चेंज हो जा रहा है। क्या प्रेशर को घटाने और बढ़ाने से हम स्टेट ऑफ मैटर को चेंज कर सकते हैं? क्या प्रेशर को अप्लाई करने से हम गैसेस को लिक्विड में चेंज कर सकते हैं या लिक्विड को सॉलिड में चेंज कर सकते हैं? चलो देख लेते हैं हम इसी टॉपिक में कि we have already learn that the difference in various states of matter is due to the difference in the distances between the constituent particles. हमने अभी तक इतना तो जान ही लिया है कि सॉलिड सॉलिड क्यों है, क्योंकि इसके पार्टिकल्स बहुत ज्यादा नजदीक होते हैं। लिक्विड, लिक्विड के पार्टिकल्स थोड़े दूर दूर होते हैं और गैसेस के पार्टिकल्स बिल्कुल ही लापता होते हैं, बहुत दूर दूर होते हैं, कहीं भी इधर उधर घूमते रहते हैं। मतलब सॉलिड, लिक्विड और गैस में फर्क क्या है? बस फर्क इतना है कि सॉलिड के पार्टिकल्स नजदीक हैं, लिक्विड के पार्टिकल्स थोड़े दूर दूर पर हैं और गैसेस के पार्टिकल्स बहुत दूर हैं। मतलब डिस्टेंस कितना है इन मटेरियल के पार्टिकल्स में, यही डिसाइड करता है कि कौन सा मटेरियल सॉलिड होगा, कौन सा मटेरियल लिक्विड होगा और कौन सा मटेरियल गैस होगा। अच्छा, what will happen when we start putting pressure and
Compress a gas enclosed in a cylinder. अच्छा, क्या तुमने कभी सोचा है कि किसी सिलेंडर के अंदर गैस रखा गया है? जैसे आप ये देख रहे हो, ये एक सिलेंडर है, ये एक सिलेंडर है और सिलेंडर के अंदर ये देख रहे हो इसके पार्टिकल्स दूर दूर हैं, इसलिए ये क्या है, ये एक गैस है। अगर हम सिलेंडर के अंदर गैस रख दें और इसमें प्रेशर अप्लाई करने लगे, ये देख रहे हो ये जो पिस्टन है, पिस्टन प्रेशर अप्लाई करने के काम में आता है, किसी मटेरियल को दबाने के काम में आता है। कहा गया है कि अगर हम गैस के पार्टिकल्स को कंप्रेस करें, दबाएं, तो क्या वो लिक्विड में चेंज हो सकता है? और अगर लिक्विड के पार्टिकल्स को दबाएं तो क्या वो सॉलिड में चेंज हो सकता है? बिल्कुल हो सकता है मेरी जान, बिल्कुल हो सकता है। Do you think that increasing और decreasing the pressure can change the state of matter? बिल्कुल हो जाएगा। आप इस फिगर में देख पा रहे हो, इस फिगर में ये गैस है, हम इस गैस के पार्टिकल्स पे जैसे ही प्रेशर अप्लाई कर रहे हैं, ये पार्टिकल्स बिल्कुल नजदीक आ रहे हैं, नजदीक आ रहे हैं मतलब ये लिक्विड में चेंज हो जाएंगे। और फिर दोबारा अगर हमने इस पर प्रेशर अप्लाई किया तो ये पार्टिकल्स और ज्यादा नजदीक हो जाएंगे और ये सॉलिड में कन्वर्ट हो जाएगा। देखा तुमने, by applying pressure particles of matter can be brought close together. मतलब प्रेशर अप्लाई करने से गैस से लिक्विड, लिक्विड से सॉलिड में चेंज किया जा सकता है। Applying pressure and reducing temperature can liquefy gases. हम प्रेशर अप्लाई करते हैं तो गैस को हम लिक्विड में चेंज कर सकते हैं। और बिल्कुल ऐसे ही अगर हम किसी गैस के टेम्परेचर को घटा दें, अगर हम किसी गैस को ठंडा कर दें तो वो लिक्विड में चेंज हो जाएगा। मतलब क्या हुआ? मतलब ये हुआ कि हम प्रेशर अप्लाई करके और टेम्परेचर को रिड्यूस करके, टेम्परेचर को घटाकर किसी भी गैस को लिक्विफाई कर सकते हैं। जैसे एक एग्जांपल मैं देता हूं, आपके घरों में एलपीजी सिलेंडर आता है खाना बनाने के लिए। एलपीजी सिलेंडर का फुल फॉर्म आपको पता है, liquid petroleum gas, liquid petroleum gas. ये गैस पेट्रोलियम गैस होता है, पेट्रोलियम गैस होता है, लेकिन इस गैस को हम प्रेशर अप्लाई करके लिक्विड पेट्रोलियम गैस में चेंज कर देते हैं। प्रेशर अप्लाई करने से ही ये petroleum gas liquid petroleum gas में कन्वर्ट हो जाता है।
ठीक है, समझ में आया? Have you heard of solid carbon dioxide? अच्छा, क्या तुमने कभी आ, सुना है कि जो कार्बन डाइऑक्साइड है वो सॉलिड स्टेट में भी पाया जाता है? जैसे ये फिगर देख रहे हो, ये ये क्या है? ये एक सॉलिड कार्बन डाइऑक्साइड है। सॉलिड कार्बन डाइऑक्साइड को हम बहुत ही हाई प्रेशर में रखते हैं। क्यों? क्योंकि अगर ये solid carbon dioxide high pressure में नहीं रखा जाएगा तो ये डायरेक्टली सॉलिड से गैस में कन्वर्ट हो जाएगा। अगर हम सॉलिड कार्बन डाइऑक्साइड को अपने एटमॉस्फेयर के कांटेक्ट में लाते हैं, अगर इसके प्रेशर को हम घटाते हैं तो होगा क्या, ये solid carbon dioxide directly gas में चेंज हो जाएगा without coming into liquid state. बिना लिक्विड में चेंज हुए सॉलिड कार्बन डाइऑक्साइड गैस में चेंज हो जाएगा। और इसीलिए दिस इज द रीजन, यही कारण है कि सॉलिड कार्बन डाइऑक्साइड को हम ड्राई आइस का भी नाम देते हैं। अगर आपसे कोई पूछे कि ड्राई आइस किसे कहते हैं तो कह देना सॉलिड CO2 को हम ड्राई आइस का नाम देते हैं। Thus we can say that pressure and temperature determine the state of substances, whether it will be a solid, liquid or gases. इसलिए हम ऐसा कह सकते हैं कि अगर हम प्रेशर को घटाते हैं बढ़ाते हैं या टेम्परेचर को घटाते हैं बढ़ाते हैं तो हम सॉलिड को लिक्विड, लिक्विड को गैसेस या गैस को लिक्विड और लिक्विड को सॉलिड में चेंज कर सकते हैं। अच्छा, सब्लिमेशन प्रोसेस के बाद matter in our surrounding chapter में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट डेफिनेशन आती है, एवापोरेशन क्या है। अच्छा, एवापोरेशन के बारे में आप बचपन से पढ़ते आ रहे हो और आपने देखा भी होगा कि अगर आपके छत पर पानी इकट्ठा हो गया है तो वो वाटर धीरे-धीरे कुछ दिनों के बाद ऑटोमेटिकली गायब हो जाता है। क्या होता है कि जो सूरज की गर्मी है वो इस लिक्विड को वेपर में चेंज कर देती है, भाप में चेंज कर देती है। बस यही प्रोसेस को हम एवापोरेशन कहते हैं। चलो डिटेल में पढ़ लेते हैं कि do we always need to heat और change pressure for changing the state of matter. मतलब कहा क्या गया है, कहा गया है कि अगर हमें सॉलिड को लिक्विड में चेंज करना है और लिक्विड को गैस में चेंज करना है तो क्या हमारे पास केवल दो ही तरीके हैं? टेम्परेचर को घटा बढ़ाकर या प्रेशर को घटा बढ़ाकर ही हम सॉलिड को लिक्विड में चेंज कर सकते हैं या लिक्विड को गैस में चेंज कर सकते हैं? क्या कोई और तरीका नहीं है क्या? बिल्कुल है। चलो मैं आपको बता देता हूं कि आप अपनी एवरीडे लाइफ से, अपने डे टू डे लाइफ से कुछ ऐसे एग्जाम्पल्स के बारे में सोचो जिसमें लिक्विड को बिना बॉयल किए वो वेपर में चेंज हो जाता है। सोचो, थोड़ा सोचो, मैं बताता हूं आपको। जैसे देखो एक एग्जांपल मैं आपको दे देता हूं कि आपके छत के ऊपर या आपके आंगन में अगर वाटर को कवर नहीं किया गया है, अगर वाटर खुले में रखा गया है, तो धीरे-धीरे वो वाटर वाटर वेपर में चेंज हो जाएगा, भाप में कन्वर्ट हो जाएगा और सरफेस से पूरी तरीके से सूख जाएगा। दूसरा एग्जाम्पल, हम कपड़े सुखाते हैं तो जो गीले कपड़े होते हैं, कुछ देर बाद ये जो गीले कपड़ों के अंदर लिक्विड होता है ना, वो सूरज की गर्मी से वेपराइज हो जाता है, गैस बनकर आसमान में कहीं खो जाता है। अच्छा, तुमने इतना तो देख लिया कि भाई यहां पर लिक्विड अपने आप वो वेपर में चेंज हो जा रहा है, लेकिन तुमने क्या पढ़ा है? तुमने पढ़ा है कि जब तक लिक्विड को 100 डिग्री सेल्सियस पर गर्म ना किया जाए तब तक कोई लिक्विड गैस में चेंज नहीं होती है। तो यहां पर कैसे हो गई? इसी को तो हम एवापोरेशन कहते हैं ना। देखो होता क्या है कि we know that particles of matter are always moving. हम जानते हैं कि जो मैटर के पार्टिकल्स होते हैं, जैसे देखो ये लिक्विड के पार्टिकल्स हैं, ये लगातार मूव कर रहे हैं, लगातार मूव कर रहे हैं, ये बिल्कुल भी रेस्ट पर नहीं रहते, कभी बिल्कुल भी रुकते नहीं हैं। At a given temperature in any gas, liquid और solid, there are particle with different amounts of kinetic energy. कोई भी टेम्परेचर हो, चाहे 10 डिग्री, 20 डिग्री, 100 डिग्री सेल्सियस का टेम्परेचर हो, होता क्या है कि लिक्विड के सभी पार्टिकल्स एक ही स्पीड से मूव नहीं करते, इनकी स्पीड अलग-अलग होती है। जैसे देखो ऊपर के जो पार्टिकल्स हैं उनकी स्पीड ज्यादा है, नीचे के जो पार्टिकल्स हैं उनकी स्पीड कम है। तो होता क्या है लिक्विड के केस में क्या होता है, पहले देख लेते हैं कि in the case of liquids a small fraction of particles at the surface having higher kinetic energy is able to break away from the forces of attraction of other particles and gets converted into vapor. फिर से पढ़ते हैं, लिक्विड के केस में क्या होता है, अगर थोड़ा भी particle, a small fraction of particle भी अगर तेजी से मूव कर रही है, अगर इनकी काइनेटिक एनर्जी ज्यादा है, तो ये दूसरे पार्टिकल्स, अदर पार्टिकल के फोर्स ऑफ अट्रैक्शन को भी तोड़ देते हैं और क्विकली वेपर में चेंज हो जाते हैं, गैस में चेंज हो जाते हैं। जैसे देखो यहां पर ये पार्टिकल तेजी से मूव कर रहे हैं, इनकी वजह से बाकी पार्टिकल्स भी अब धीरे-धीरे मूव करना स्टार्ट कर दे रहे हैं। इसी फेनोमेना को, this phenomena of change of liquid into vapours at any temperature below its boiling point is called evaporation. यहां पर पार्टिकल्स ही अपना काम कर दे रहे हैं, ये पार्टिकल्स ही दूसरे पार्टिकल्स को गैस में चेंज करने में मदद कर रहे हैं। यहां हमें टेम्परेचर को बढ़ाना नहीं पड़ रहा, यहां हमें 100 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर नहीं चाहिए, समझ गए? डेफिनेशन याद रखना, अगर लिक्विड वेपर में चेंज हो जाता है, गैस में चेंज हो जाता है, बिना बॉइलिंग पॉइंट तक पहुंचे, बिना 100 डिग्री सेल्सियस तक पहुंचे, अगर लिक्विड गैस में चेंज हो जाता है तो that process is known as evaporation. I hope आपको समझ में आ गया होगा। Let's move further. हमने देखा कि जब वाटर ऑटोमेटिकली वाटर वेपर में चेंज हो जाता है, इसी प्रोसेस को हम एवापोरेशन कहते हैं। अब हम इस टॉपिक में पढ़ेंगे कि वो कौन-कौन से फैक्टर्स हैं, वो कौन-कौन से कारण हैं जिनसे एवापोरेशन ज्यादा होता है, थोड़ा तेज से होता है। सबसे पहला factor, an increase of surface area. अगर सरफेस एरिया ज्यादा है तो एवापोरेशन थोड़ा जल्दी होगा। We know that, हम जानते हैं कि evaporation is a surface phenomena. हम इतना तो जानते ही हैं कि पूरा एवापोरेशन इस बात पर डिपेंड करता है कि सरफेस एरिया कितना बड़ा है। मतलब क्या है इसका? मतलब ये है कि अगर सरफेस एरिया बड़ा है तो एवापोरेशन थोड़ा जल्दी होगा, थोड़ा तेज होगा। जैसे अगर हम कपड़ों को इस तरीके से रखें, एक ही जगह इकट्ठा कर कर गीले कपड़ों को रख दें, तो इसे सूखने में थोड़ा टाइम लगेगा, कुछ दिन भी लग सकते हैं। लेकिन अगर वही हम बाहर कपड़ों को फैला कर डाल दें, इन कपड़ों के सरफेस एरिया को बढ़ा दें, तो ये कुछ ही घंटों में सूख जाते हैं। सबसे पहला फैक्टर समझ गए कि अगर हम सरफेस एरिया बढ़ाएंगे तो एवापोरेशन थोड़ा जल्दी होगा। दूसरा फैक्टर क्या है? अगर हम टेम्परेचर को बढ़ाते हैं तब भी हमारा एवापोरेशन थोड़ा जल्दी होगा। मतलब अगर हमारे वातावरण में गर्मी है तो कपड़े जल्दी सूख जाएंगे, एवापोरेशन थोड़ा जल्दी होगा। Yes, with the increase of temperature, जैसे जैसे हमारे वातावरण में गर्मी बढ़ती है, more number of particles get enough kinetic energy to go into the vapour state. आपको पता है कि जैसे जैसे वातावरण में गर्मी बढ़ती है, जैसे जैसे मटेरियल्स गर्म होते हैं, उनके पार्टिकल्स थोड़ा तेजी से मूव करने लगते हैं, जिससे क्या होता है, उनको पर्याप्त मात्रा में काइनेटिक एनर्जी मिल जाता है। अगर सॉलिड को काइनेटिक एनर्जी मिलता है तो वो लिक्विड में कन्वर्ट हो जाएगा, और अगर लिक्विड को काइनेटिक एनर्जी मिलता है तो वो वेपर स्टेट में कन्वर्ट हो जाएगा। मतलब गर्मी बढ़ेगी तो एवापोरेशन जल्दी होगा, हमारे कपड़े जल्दी सूख जाएंगे। तो दूसरा फैक्टर ये था। तीसरा फैक्टर है कि अगर हमारे वातावरण में नमी कम है, पानी की मात्रा हमारे वातावरण में अगर कम है, तब भी एवापोरेशन जल्दी होगा। पानी की मात्रा ज्यादा है तो भाई थोड़ा टाइम लगेगा ना उस वाटर को सूखने में। यस, ह्यूमिडिटी क्या होता है पता है आपको? Humidity is the amount of water vapour present in air. हमारे हवा में कितने वाटर के पार्टिकल्स मौजूद हैं, बस इसी को हम ह्यूमिडिटी कहते हैं। The air around us can not hold more than a definite amount of water vapour at a given temperature. होता क्या है कि भाई जब एवापोरेशन होता है तो नीचे का लिक्विड वाटर वेपर बन के एटमॉस्फेयर में चला जाता है। अब एटमॉस्फेयर की भी तो एक कैपेसिटी है ना कि बस इतने अमाउंट का वाटर वेपर ही ये एटमॉस्फेयर होल्ड कर सकता है, टिका के रख सकता है। अगर उससे ज्यादा वाटर वेपर मिलेगा तो भाई एटमॉस्फेयर होल्ड नहीं करेगा, एटमॉस्फेयर उसे सुखा नहीं पाएगा। देखो यही यहां पर लिखा गया है कि अगर अमाउंट ऑफ वाटर एयर में बढ़ जाता है तो एवापोरेशन कम हो जाता है। क्यों? क्योंकि एवापोरेशन डिपेंड ही इसी पर करता है। एवापोरेशन में क्या होता है कि पानी हवा में जाता है। अब हवा में अगर ऑलरेडी बहुत सारा वाटर मौजूद है तो और वाटर कैसे जाएगा? नहीं जाएगा ना, तो एवापोरेशन धीरे होगा। उस टाइम हमारे कपड़े थोड़ा स्लोली सूखेंगे, एक दो दिन लग सकते हैं। जैसे ठंडियों के मौसम में, बरसात के मौसम में कपड़े सूखने में दो दिन लग जाते हैं। क्यों? क्योंकि हमारे वातावरण में ऑलरेडी बहुत सारा वाटर मौजूद होता है, बहुत सारी ह्यूमिडिटी, नमी मौजूद होती है। ठीक है, तो थर्ड फैक्टर भी समझ गए कि अगर हमारे एनवायरनमेंट में ह्यूमिडिटी ज्यादा है एवापोरेशन कम हो जाएगी, और अगर ह्यूमिडिटी कम है तो एवापोरेशन ज्यादा हो जाएगी, कपड़े जल्दी सूखेंगे। ठीक है, चलो ओके, हमारा फोर्थ फैक्टर आता है जो एवापोरेशन को इफेक्ट करता है, वो है विंड स्पीड। मतलब जिस दिन अगर हवा तेज चल रही हो उस दिन आपको पता है एवापोरेशन बहुत जल्दी होता है, उस दिन कपड़े बहुत जल्दी सूख जाते हैं। It is common observation that clothes dry faster on a windy day. ये तो हम सबने देखा होगा कि जिस दिन बहुत तेज से हवा चल रही हो उस दिन अगर हम कपड़ों को सूखने के लिए डाल दें तो वो कपड़े बहुत जल्दी सूख जाते हैं। ऐसा क्यों होता है? ऐसा इसलिए होता है कि with the increase in wind speed, जैसे जैसे हवा तेज चलती है जो पार्टिकल्स हैं, किस चीज के पार्टिकल्स? जो वाटर वेपर के पार्टिकल्स हैं, जो लिक्विड वेपराइज हो रहे हैं, इसके जो पार्टिकल्स हैं वो हवा के साथ उड़ जाते हैं, जिससे क्या होता है, एटमॉस्फेयर में वाटर होल्डिंग कैपेसिटी बढ़ जाती है और एवापोरेशन थोड़ा तेज होता है, थोड़ा लिक्विड जल्दी जल्दी वेपराइज होते हैं, जिससे कपड़े आसानी से सूख जाते हैं। तो ये था हमारा चौथा फैक्टर कि जिस दिन हवा तेज चल रही हो उस दिन एवापोरेशन जल्दी होता है, उस दिन एवापोरेशन थोड़ा इंक्रीज हो जाता है। ठीक है, now let's move to next topic, how does evaporation cause cooling. आपको पता है कि जब कभी भी एवापोरेशन होता है, जब कभी भी लिक्विड भाप बनता है ना, तो वो अपने पीछे बहुत सारी ठंडक छोड़ जाता है, माहौल को ठंडा कर देता है। जैसे आपने कभी अपने हथेली पर परफ्यूम छिड़का है क्या? जैसे ही आप अपने हथेली पर, अपने हाथ पर परफ्यूम छिड़कते हो ना, आपका हाथ बिल्कुल ठंडा हो जाता है।
यही है एवापोरेशन कॉज्ड कूलिंग। देखो डिटेल में पढ़ लेते हैं कि जब कभी भी आप ओपन वेसल में, जब कभी भी आप खुले हुए बर्तन में लिक्विड को रख देते हो ना, लिक्विड कीप्स ऑन एवापोरेटिंग। ये लिक्विड लगातार वाटर वेपर में चेंज होता रहता है, लगातार एवापोरेट होता रहता है। कैसे एवापोरेट होता है? The particles of liquid absorb energy from the surroundings to regain the energy lost during evaporation. हमें पता है कि लिक्विड के जो पार्टिकल्स हैं भाई, इन्हें इस समय एनर्जी चाहिए, इन्हें इस समय क्या चाहिए? हीट एनर्जी चाहिए। कौन सी एनर्जी चाहिए? हीट एनर्जी चाहिए, ताकि ये वेपर में कन्वर्ट हो सके। अब ये हीट एनर्जी इन्हें कहां से मिलेगी? सराउंडिंग से मिलेगी। अब जब सराउंडिंग में जितनी हीट एनर्जी है, इस एनर्जी को जब लिक्विड खींच लेगा, लिक्विड एब्जॉर्ब कर लेगा, तो हमारा सराउंडिंग में कोई भी हीट नहीं बचेगा, बिल्कुल गर्मी नहीं बचेगी और माहौल बिल्कुल कूल और ठंडा हो जाएगा। यस, देखो आपने देखा होगा कि जब कभी भी आप अपने हाथ पर नेल पॉलिश रिमूवर एसीटोन लगाते हो या आप अपने हाथ पर परफ्यूम लगाते हो तो होता क्या है, आप अपने हाथ पर जैसे ही एसीटोन या परफ्यूम छिड़कते हो ना, तो जो परफ्यूम के पार्टिकल्स हैं वो तुरंत आपके हथेली से या सराउंडिंग से जितनी गर्मी है उसको खींच लेते हैं, इसलिए आपका हाथ, आपका पाम बहुत ही ठंडा महसूस करता है। ठीक है, हमने एक चीज और देखा है कि after a hot sunny day, जब बिल्कुल एकदम कड़कती हुई धूप होती है गर्मियों के मौसम में, तो शाम को लोग अपने फर्श पर, अपने छत पर पानी छिड़कते हैं। क्यों छिड़कते हैं? क्योंकि the large latent heat of vaporization of water helps to cool the hot surface. हमने देखा कि जब भाई पूरे दिन भर जो धूप है वो इस जमीन पर आ रही है और इसलिए ये जो ग्राउंड है ना, ये बहुत सारे हीट को एब्जॉर्ब करके रखता है। जैसे ही हम पानी छिड़कते हैं, ये जो हीट है ये इस पानी को एवापोरेट करने में यूज हो जाता है, जिससे हमारा जमीन वापस से ठंडा हो जाता है, जमीन के अंदर बिल्कुल भी गर्मी नहीं रह जाती है। Can you cite some more examples from daily life where we can feel the effect of cooling during evaporation? कुछ और एग्जाम्पल बताओ जिससे जब एवापोरेशन होता है तो हमें ठंडक महसूस होती है। अच्छा, क्या आपने अर्थन पॉट का नाम सुना है? मिट्टी का घड़ा। मिट्टी के घड़े में पानी ठंडा इसीलिए होता है, किस लिए होता है? क्योंकि भाई मिट्टी के घड़े में एवापोरेशन होता है। एवापोरेशन होगा तो पीछे भाई पानी जो है वो ठंडा हो जाएगा। अच्छा, आपने कभी अपने गीले हुए बाल को टच किया है? आपका जो बाल होता है वो ऑटोमेटिकली सूख जाता है। क्यों सूखता है? क्योंकि आपके बॉडी में इतनी हीट एनर्जी है, वो तुरंत हेयर को हमारे ड्राई कर देती है। तो ये कुछ एग्जाम्पल्स हैं कि एवापोरेशन ठंडक पहुंचाती है। ये दो live day to day life से हमारे एग्जाम्पल हैं जो आपने देख लिया। Okay, let's move forward. Okay, so इस तरीके से चैप्टर तो हमारा फिनिश हो जाता है, लेकिन लास्ट में दो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस दिए गए हैं, जिसमें से सबसे पहला क्वेश्चन है कि हमें गर्मियों में कॉटन के कपड़े क्यों पहनने चाहिए या गर्मियों में हम सूती कपड़े क्यों पहनते हैं। तो वैसे तो ये एग्जैक्ट आंसर दिया गया है, आप इसे पूरा पढ़ लोगे तो समझ में आ जाएगा। फिर भी मैं बता देता हूं कि हम कॉटन के कपड़े क्यों पहनते हैं। सबसे पहला रीजन तो ये है कि भाई गर्मियों के मौसम में हमारी बॉडी से पसीना निकलता है, हमारी बॉडी परस्पायर करती है, बहुत सारा पसीना हमारी बॉडी से निकलता है। अब ये कॉटन के कपड़े क्या होते हैं? Good absorber, good absorber of liquid. ये जो कॉटन के कपड़े होते हैं ना, ये पसीने को तुरंत सोख लेते हैं, तुरंत एब्जॉर्ब कर लेते हैं, विच कूल्स आवर बॉडी, जिससे हमारी बॉडी वापस से क्या होती है, ठंडी हो जाती है, विच कूल्स आवर बॉडी। और दूसरा रीजन ये भी है कि जो कॉटन के कपड़े हैं ना, it provides, it provides, it provides good air circulation, it provides good air circulation. Cotton के कपड़े में ना हवा आसानी से अंदर बाहर कर सकती है, जिससे हमारी बॉडी बिल्कुल ठंडी रहती है। जब बाहर का हवा कॉटन के कपड़े के अंदर से हमारी बॉडी पर जाएगा, हमारी बॉडी ठंडी रहेगी, और इसी वजह से हमें गर्मियों में कॉटन के कपड़े पहनने चाहिए। ठीक है, तो भैया यहां पर डिटेल में यही दो रीजन बताया है, मैंने तुम्हें शॉर्ट में बता दिया। अगर आपसे कोई पूछे कि why should we wear cotton clothes in summer, directly बता देना कि cotton clothes are good absorber of liquid which cools our body. और दूसरा रीजन दे देना कि cotton provides good air circulation, cotton की वजह से हवा आसानी से अंदर बाहर कर सकती है, इसलिए हम कॉटन के कपड़े गर्मी में पहनते हैं। दूसरा बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है जो कि लास्ट ऑफ दिस चैप्टर है कि why do we see water droplets on the outer surface of glass containing ice cold water. तुमने देखा होगा कि जब भी कभी हम ठंडे पानी को, जब भी कभी हम ठंडे पानी को ढक कर रख देते हैं, मान लो हमने शीशे के एक प्लेट से ठंडे पानी को ढक कर रख दिया, हम इस शीशे पर छोटे-छोटे वाटर के ड्रॉपलेट्स देख सकते हैं, छोटे-छोटे पानी की बूंदें देख सकते हैं। आपने देखा ही होगा जैसे इमेज में दिख रहा है। यस, ये वाटर ड्रॉपलेट्स हमें क्यों दिखते हैं, इसके पीछे का कारण क्या है? देखो कारण क्या है कि the water vapour present in air on coming in contact with the cold glass of water loses energy and gets converted to liquid state. होता क्या है कि भाई जब पानी बहुत ठंडा है तो भाई ये जो वाटर है ये वाटर वेपर बनकर ऊपर जाने लगेगा। अब जैसे ही ये वाटर वेपर बनकर ऊपर जाएगा तो शीशे से ढका हुआ है, तो शीशे के कांटेक्ट में जैसे ही वेपर आएगा ना, ये वापस इसका एनर्जी कम हो जाएगा, इसका एनर्जी डाउन हो जाएगा, जिससे ये वापर वेपर से क्या चेंज हो जाता है, लिक्विड में चेंज हो जाता है। और इसी वजह से हमें लिक्विड के छोटे-छोटे बूंद शीशे के ऊपर दिखाई देते हैं। तो ये दो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस थे। वैसे आपके एग्जाम से अगर इस चैप्टर से क्वेश्चन आ रहा है तो ये दोनों क्वेश्चन जरूर प्रिपेयर करके जाना। So this is all about this chapter, matter in our surrounding chapter यहीं पर फिनिश होता है। और चैप्टर के लास्ट में हमें चौथा स्टेट ऑफ मैटर और पांचवें स्टेट ऑफ मैटर के बारे में बताया गया है। प्लाज्मा, सॉलिड, लिक्विड और गैस के बाद जो चौथा स्टेट ऑफ मैटर पाया जाता है वो है प्लाज्मा, और पांचवा स्टेट ऑफ मैटर जो पाया जाता है वो है बोस आइंस्टाइन कंडेंसेट। इन दोनों स्टेट्स ऑफ मैटर के बारे में आप पढ़कर यहां से पता लगा सकते हो। वैसे ये आपके सिलेबस में नहीं है, सो टेंशन फ्री रहना। सो वीडियो कैसी लगी यार, वीडियो को लाइक करके हमें अपना सपोर्ट जरूर दिखाना। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो दोस्तों के साथ भी शेयर करो, सब्सक्राइब करो चैनल को। मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में एक धमाकेदार वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।